Congress नेता Rahul Gandhi की वजह से पार्टी मुश्किलों में फंस सकती है, क्योंकि Congress के खिलाफ कोर्ट का दरवाजा खटखटाया जा रहा है कि Congress के सांसदों की सदस्यता रद्द की जाए। हालाँकि इस बार Congress के नेता बाल बाल बच गए हैं, लेकिन Congress की मुसीबत कम होने का नाम ही नहीं ले रही। Rahul Gandhi को लॉन्च करने के बाद Congress ने क्या क्या नहीं किया। वोट हासिल करने के लिए Congress ने लोगों को लालच भी दिया, लेकिन फिर भी Congress की दाल नहीं गली और तीसरी बार भी Rahul की सियासी लॉन्चिंग फेल हो गई। दर्शकों, Congress सांसदों की सदस्यता बाल बाल बची है। Congress के नेताओं ने चुनावों के दौरान भर भर के झूठ बोला कि अगर हम जीत गए तो सभी महिलाओं को पिचासी सौ रुपए देंगे, लेकिन दर्शकों, चुनावों के दौरान जब Congress प्रचार प्रसार कर रही थी तो पिचासी सौ रुपए की पर्ची बांट रही थी, तो जनता को लग रहा था कि सच में Congress पिचासी सौ रुपए देगी जीत के बाद, लेकिन असल में ऐसा कुछ हुआ नहीं और ये सिर्फ एक धोखा निकला। इलाहाबाद हाईकोर्ट में यह याचिका दायर की गई है, जिसके बाद कयास लगाए जाने लगे हैं कि लोगों की भावनाओं को आहत करने और भ्रामक प्रचार करने की वजह से Congress नेताओं की सांसदी न चली जाए। लेकिन इस बार तो बाल बाल बच गई सांसदी, क्योंकि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने याचिका खारिज कर दी। लेकिन Congress की मुसीबत कम नहीं हुई, क्योंकि याचिकाकर्ताओं ने बड़ी बात कह दी और अब Congress के खिलाफ और सबूत जुटाए जा रहे हैं, जिससे कि Congress के सांसदों की सांसदी बिल्कुल खारिज हो जाए। याचिकाकर्ता और पक्के सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। बताते हैं आपको पूरी खबर विस्तार से। दरअसल इलाहाबाद हाईकोर्ट में एक याचिका डाली गई थी, जिसके बाद कयास लगाए जाने लगे कि भ्रामक प्रचार करने की वजह से Congress के सांसदों की सांसदी न चली जाए। लेकिन इलाहाबाद हाईकोर्ट ने याचिका खारिज कर दी, क्योंकि Congress की चिंता अभी खत्म नहीं हुई है। याचिकाकर्ताओं ने कहा कि वो पूरे तथ्यों के साथ याचिका को दोबारा नए सिरे से दाखिल करेंगे। याचिकाकर्ता की इस मांग पर अदालत ने याचिकाकर्ता को इसकी छूट देने की बात कही। दरअसल Loksabha चुनाव के दौरान Congress पार्टी द्वारा केंद्र में सरकार बनने पर खटाखट हर महीने साढ़े आठ हजार रुपए अकाउंट में ट्रांसफर किए जाने की बात कही गई थी। इसका जिक्र कई रैलियों में भी किया गया था। जनहित याचिका के जरिए Congress पार्टी का रजिस्ट्रेशन रद्द किए जाने, उसका चुनाव चिन्ह जब्त किए जाने और सभी निन्यानवे सांसदों को अयोग्य घोषित किए जाने के साथ उनकी सदस्यता रद्द किए जाने की मांग की गई थी। सामाजिक कार्यकर्ता भारती सिंह की तरफ से याचिका दाखिल की गई थी। जनहित याचिका में भारती सिंह ने अपने बारे में कोई जानकारी नहीं दी थी। कोर्ट ने कहा कि जनहित याचिका में याचिकाकर्ता के बारे में पूरी जानकारी उपलब्ध होनी चाहिए। दर्शकों, Loksabha चुनाव में Congress पार्टी द्वारा अपनी सरकार बनने पर हर महीने साढ़े आठ हजार रुपए दिए जाने के वायदे से जुड़े मामले पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सुनवाई की। सुनवाई के दौरान झूठे वादे पर Congress पार्टी के सभी निन्यानवे सांसदों को अयोग्य घोषित किए जाने की मांग वाली जनहित याचिका को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जनहित याचिका में पर्याप्त जानकारी नहीं होने के आधार पर इस याचिका को खारिज किया। सामाजिक कार्यकर्ता भारती सिंह की तरफ से याचिका दाखिल की गई थी। जस्टिस मनोज कुमार गुप्ता और जस्टिस मनीष कुमार निगम की डिवीजन बेंच ने इस मामले में सुनवाई की।
अदालत ने जनहित याचिका में याचिकाकर्ता द्वारा अपनी पर्याप्त जानकारी नहीं देने के आधार पर याचिका को पारित करने की बात कही है, लेकिन याचिकाकर्ता ने कहा है कि वो फिर से पूरे तथ्यों के साथ याचिका को दोबारा नए सिरे से दाखिल करेंगे। दर्शकों, Loksabha चुनाव में Congress हार गई, लेकिन सपने उनके भी टूट गए जिन्होंने भ्रम में आकर Congress को वोट दिया था। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।